इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Fiverr की गिग की रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं, जिसको Fiverr gig requirements कहते हैं, और उसको फिल कैसे किया जाता है या फिर ऐड, मतलब Fiverr की गिग की रिक्वायरमेंट्स को ऐड कैसे किया जाता है और Fiverr की गिग की रिक्वायरमेंट्स होती क्या हैं, इनका आपकी गिगों फ़ायदा क्या होता है, अगर नहीं लगाएंगे तो नुकसान क्या होता है, ये कैसे शो करती है, आप गिग पे रिक्वायरमेंट्स लगा देंगे तो अगले बंदे को क्या पता चलेगा, इसका फ़ायदा और नुकसान क्या होता है और इसको लगाया कैसे जाता है। इस वीडियो में हम यही सब कुछ सीखने वाले हैं।
Fiverr की गिग की रिक्वायरमेंट्स लिखने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए आपकी Fiverr की गिग का टाइटल और आपकी Fiverr की गिग की कैटेगरी। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये हमारी गिग की Fiverr की कैटेगरी है प्रोग्रामिंग, और प्रोग्रामिंग में वर्डप्रेस यानी कि डेवलपमेंट, डिज़ाइनिंग, वर्डप्रेस वेबसाइट वगैरह, और ये हमारी गिग की कैटेगरी है डेटा एंट्री। इन दोनों की gig requirements अलग अलग होंगी। तो जैसा कि आप लोग ऊपर देख रहे हैं प्राइसिंग, डिस्क्रिप्शन और रिक्वायरमेंट्स, हम रिक्वायरमेंट्स के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ से थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं। वैसे रिक्वायरमेंट्स दिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि रिक्वायरमेंट्स का मतलब होता है, gig requirements का मतलब ये होता है आसान लफ्ज़ों में कि आपकी gig requirements, कौन सी रिक्वायरमेंट्स का मतलब होता है कि आपकी गिग को किन चीज़ों की ज़रूरत है। जब क्लाइंट, मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपके इस गिग पे, जैसा कि ये गिग है, मैं इस गिग पे आता हूँ, मैं करता हूँ आपको ऑर्डर, तो ऑर्डर के बाद वो कौन सी चीज़ें रिक्वायर होंगी जो मैं आपको दूँ तो आप अपना काम स्टार्ट कर सकें। अब जैसा कि ये है डाटा एंट्री, तो अब कोई बंदा मुझे डाटा एंट्री का ये ऑर्डर देगा तो उसको क्या चीज़ें मुझे सेंड करनी पड़ेंगी ताकि मैं उसका काम स्टार्ट कर सकूं। अब डाटा एंट्री का आपको भी पता है कि डाटा एंट्री में अगर मैं आपसे डाटा एंट्री करवाना चाहता हूं तो मैं आपको फ़ाइल दूंगा कि यार इससे देख के इस पर लिख दो, तो वो फ़ाइल ही मेरी रिक्वायरमेंट्स होंगी और वो ही मेरी gig requirements होगी। तो मैं यहाँ पर क्या लगाऊंगा, यानी कि अपनी डाटा एंट्री की गिग पर मैं लगाऊंगा बराए मेहरबानी भाई आप मुझे वो फाइल सेंड करें जिससे आप मुझसे लिखवाना चाहते हैं। इसी तरीके से अब इसकी रिक्वायरमेंट्स में चलते हैं वर्डप्रेस की, तो इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या होगी अब जल्दी से बताएं ज़रा, सोचें कि इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी। सोच लिया तो यार इसकी रिक्वायरमेंट्स ये होंगी कि वेबसाइट बनाने के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी। अगर, अगर कोई बंदा मुझे ऑर्डर देगा तो मैं उसे कहूँगा भाई आप मुझे ऑर्डर तो दे रहे हो, लेकिन आप मुझे ये तो बताओ आप किस तरह की वेबसाइट बनवाना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक, इन दोनों की यही होगी gig requirements. तो अब आपको पता चल गया gig requirements क्या होती हैं। अब मैं इसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ और देखते हैं कि मैंने यहाँ पर क्या लिखा। ओके, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ऐड अ क्वेश्चन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक मिलता है फ्री टेक्स्ट, दूसरा मिलता है मल्टीपल चॉइस यानी कि क्वेश्चन आंसर, और तीसरा मिलता है अटैचमेंट यानी कि अगर लोगो डिज़ाइन वगैरह है तो आप अटैच कर सकते हैं कि इस किस्म के लोगो मेरे पास पड़े हैं, आप बताएं आप कैसा बनवाना चाहते हैं।
मल्टीपल चॉइस भी कर सकते हैं, ज़्यादातर लोग फ्री टू टेक्स्ट रखते हैं, हम वही रखेंगे। यहाँ पर इसे रिक्वायर भी कर सकते हैं कि लाजमी सेंड करें, अनरिक्वायर भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। फिलहाल हम इसे कर देते हैं कैंसिल। अब देखिए मैंने ये तीन क्वेश्चन यहाँ पर लिख करके रखे हैं अपनी डाटा एंट्री की गिग के लिए। अब देखें मैंने सबसे पहले लिखा है please provide me full detail of your work, बराए मेहरबानी अपने काम के बारे में मुझे फुल डिटेल बता दें कि क्या करवाना चाहते हैं। फिर मैंने लिखा है कि क्रेडेंशियल दें, ऑनलाइन रिसोर्स दें फॉर एक्सेस। मैंने लिखा है कि हाँ अगर आप ऑनलाइन काम करवाना चाहते हैं तो मुझे उसके ईमेल पासवर्ड दे दें, या अगर ऑनलाइन करवाना चाहते हैं तो उसका रिसोर्स दें। If required for access, मतलब अगर कोई ऐसी वेबसाइट है आपकी उसकी एक्सेस लेनी है तो मुझे इसका ईमेल पासवर्ड दें, या फिर अगर किसी वेबसाइट से देख कर मैंने लिखना है तो मुझे उसका यूआरएल या उसकी डिटेल बताएं। यहाँ पर मैंने लिखा है एनी अदर डिस्कशन, इसके अलावा कोई और और चीज़ें हों तो वो भी मुझे सेंड कर दें, ठीक है। अब आपको समझ लगी कि डेटा एंट्री की गिग में यही चीज़ें होती हैं, मतलब डाटा एंट्री करवाने के लिए मुझे तीन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब चलते हैं वर्डप्रेस वेबसाइट में। तो इसमें आपको पता है आ, मैंने लिख करके रखा है for a website to work we need following things design, मतलब मैंने लिखा है कि वेबसाइट बनवाने के लिए मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत होगी, अगर आप मुझसे वेबसाइट बनवाना चाहते हैं तो, ऑर्डर देना चाहते हैं तो इन चीज़ों के मैंने लिखा है रेफरेंस वेबसाइट, मतलब अगर आप मुझे वेबसाइट बनवाना चाहते हैं तो मुझे ये बताएं कि कैसी वेबसाइट हो। अगर आपके जहन में कोई हो एक वेबसाइट कि यार मुझे ना इस जैसी वेबसाइट बनानी है, तो फिर मुझे उस वेबसाइट का यूआरएल सेंड कर दें, रेफरेंस दे दें कि भाई इस जैसी वेबसाइट मेरी बना दें, तो मैं बना दूंगा। और अगर आपकी वेबसाइट वर्डप्रेस पे है तो मुझे उसका लॉगिन दे दें ताकि मैं उसको लॉगिन करूं तो ही मैं बनाऊंगा ना। और होस्टिंग और डोमेन अगर है तो ठीक है, नहीं तो वो भी दे दें। इसके बाद नंबर ऑफ़ पेजेस, यानी कितने पेजों के आप वेबसाइट बनवाना चाहते हैं, और डिटेल्स मतलब ज़्यादा डिटेल्स भी दें, और साथ में अगर लोगो अपलोड करना है वेबसाइट पे तो दें, इमेज अपलोड करनी है तो दें, कोई और कंटेंट अपलोड करना है तो दें। तो आपके लिए मैंने बहुत ही आसान करके समझा दिया है रिक्वायरमेंट्स में। इसका मतलब होता है ऑर्डर स्टार्ट करने के लिए मुझे किन किन चीज़ों की ज़रूरत है वो आपने यहाँ पर लिख देनी है। ये वाला पेज क्लाइंट को जो बंदा ऑर्डर देगा ना, रिक्वेस्ट टू ऑर्डर, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ये देखें यहाँ पर मुझे नज़र आ जाएंगी वो चीज़ें जो आपने उधर लिख के लगाई होगी। तो मैं समझ जाऊँगा यार, मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पर सेंड कर दूँगा और आपको ऑर्डर कर दूँगा। तो इससे बहुत फ़ायदा होता है। नहीं तो ये होगा कि अगर आप नहीं लिखेंगे ना, ऐसे कुछ और लिख देंगे तो क्लाइंट आपको ऑर्डर कर देगा, चौबीस घंटे स्टार्ट हो जाएंगे, आप फिर उसे मैसेज करेंगे वो ऑनलाइन ही आएगा, चौबीस घंटे गुजर जाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई ऑर्डर का करना क्या है, तो फिर मज़ा नहीं आएगा, फिर आपका ऑर्डर मतलब फजूल जाएगा, आपकी रेटिंग ख़त्म, आपका काम ख़राब हुआ। तो इस यहाँ पर अच्छे से अच्छा आसान करके लिखें ताकि देखें क्लाइंट खुद ही समझ रहा है, खुद ही समझ रहा है कि यार क्या क्या चीज़ें उसे देनी है, तो वो सेंड कर देगा। इसे सेव कर दें तो ये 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 जो है ना यहाँ पर हो जाएगा। वैसे इन्होंने भी यहाँ पर लिख के लगाई होती है, आप यहाँ से भी हेल्प जो है ना ले सकते हैं। तो इस तरीके से इसको आप लोगों ने कर देना है सेव, ताकि आपकी जो है ना ये सेव हो सके। तो इसके बारे में कोई भी अगर आपका सवाल हो तो नो टेंशन, आपको नीचे कमेंट कर दें। और हाँ, अब अगर आप लोग ये सीखना चाहते हैं कि आप लोग Fiverr पर पैसा कैसे कमा सकते हैं छोटे से छोटे से छोटा काम करके, तो आप लोगों के सामने जो वाली वीडियो आ रही है ना, इसके ऊपर क्लिक करें।